Hello everyone, today we will discuss chapter 14 class 7th RS Agrawal Math and the topic is properties of parallel lines. तो आज के इस वीडियो में हम प्रॉपर्टीज बताएँगे आपको पैरेलल लाइंस की क्या प्रॉपर्टी है और दो लाइन पैरेलल हो इनको एक तीसरी लाइन इंटरसेक्ट करे तो कितने एंगल बनते हैं और उन एंगल की क्या प्रॉपर्टी है और कुछ क्वेश्चन करेंगे चैप्टर 14 के। तो सबसे पहले जो आपका टॉपिक है प्रॉपर्टी ऑफ पैरेलल लाइंस। तो पहले पैरेलल लाइंस मालूम होना चाहिए कि पैरेलल लाइंस होती क्या है। देखो, किसी एक ही प्लेन में अगर टू लाइंस हों, जैसे एक लाइन, एक लाइन ये है, एक और एग्जाम्पल एक लाइन और एक लाइन ये है, है ना, ये क्या हो रहा है, इंटरसेक्ट कर रही है। इसको अगर हम इस साइड बढ़ाएँ तो इंटरसेक्ट, आगे बढ़ाएँगे तो इंटरसेक्ट नहीं कर रही है, एक साइड बढ़ाने पर इंटरसेक्ट कर रही है। ये लाइन चाहे हम इसको पीछे कितना भी प्रोड्यूस का मतलब बढ़ाना, प्रोड्यूस कर लो, चाहे इस साइड प्रोड्यूस कर दो, है ना, ये कभी भी इंटरसेक्ट नहीं होगी। तो ऐसा पेयर ऑफ लाइंस कोई जरूरी नहीं, दो, दो से अधिक भी हो सकती है, थ्री लाइंस हो सकती हैं, फोर हो सकती हैं। तो ऐसी लाइन है टू मोर देन टू और more than two lines which never intersect, जो कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती, फार दे आर एक्सटेंड, भले वो कितनी दूर तक हम बढ़ा दें, तो कहलाती हैं पैरेलल लाइंस। या दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं, if the distance between two line is always constant at any point, दो लाइन के किसी भी पॉइंट की डिस्टेंस, किसी पॉइंट से लेना है, दो लाइन के बीच की डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट से मतलब इक्वल हो, अगर फाइव है तो हर जगह फाइव हो, तो वो कहलाती हैं पैरेलल लाइंस। पैरेलल लाइन समझ में आ गया। ऐसी टू लाइंस, टू से मतलब है टू और मोर देन टू, थ्री भी हो सकती हैं, एक और ले ली। अगर ये तीनों आपस में नहीं कट रही हैं तो ये तीनों आपस में पैरेलल लाइन है। या इसके बीच की डिस्टेंस और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस हमेशा हर पॉइंट, इसका मतलब ये नहीं कि जितनी ये इतनी ये इसके पास ही हो सकती है, मतलब इस लाइन से इस लाइन तक के बीच की डिस्टेंस हमेशा सेम और इस लाइन और इस लाइन के बीच की डिस्टेंस हमेशा सेम हो। दोनों की इक्वल हो तो नो प्रॉब्लम, दोनों की इक्वल नहीं हो तब भी कोई बात नहीं है। ओके, तो ये कहलाती है पैरेलल लाइन। सबसे सिंपल है, अगर दो लाइन या दो से अधिक लाइन जो कभी भी इंटरसेक्ट ना करे वो कहलाती है पैरेलल लाइन। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल पैरेलल लाइन का क्या है, रेलवे ट्रैक। रेलवे ट्रैक हमेशा पैरेलल होती है, हमेशा वो कर्वी हो रही कहीं पर तो उसमें आपस में पैरेलल है। अगर पैरेलल नहीं होती क्या समझा, ट्रेन आपकी पलटी है समझ लो। ओके, बस समझ आ गया, पैरेलल लाइन तो समझ में आ गया। अब अगर टू पैरेलल लाइन ये है, एक लाइन इसको इंटरसेक्ट कर रही है, ये पॉइंट कुछ है, ये पॉइंट कुछ है, दो पॉइंट पर हो गई, पहली लाइन को पहले पॉइंट पर, दूसरी लाइन को दूसरे पॉइंट पर, तो इस तरह की लाइन कहलाती है ट्रांसवर्सल। क्या कहलाती है, ट्रांसवर्सल।
ठीक है ना? तो ये कहलाती है ट्रांसवर्सल लाइन। अब इनकी प्रॉपर्टी बताएँगे। टू पैरेलल लाइंस हैं और कोई एक ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट करें, जैसे ये ये पैरेलल लाइन थी, मान लो ये पैरेलल लाइन एल, ये पैरेलल लाइन एम और टी फॉर ट्रांसफर, ट्रांसवर्सल, ये ट्रांसवर्सल है। तो देखो एट एंगल बनते हैं। एक तो ये बना एंगल वन, ये बना एंगल टू, इसको मान लो एंगल थ्री, ये एंगल फोर, इसे मान लिया हमने एंगल फाइव, इसको एंगल सिक्स, इसको एंगल सेवन, इसको एंगल एट। तो कितने एंगल फॉर्म हुए? There are eight angle form if one transversal intersect two parallel line. तो इन एंगल्स के कुछ प्रॉपर्टियाँ हैं, वो हम बताते हैं। ये थोड़ा मैं छोटा हो गया था ना फिगर, तो मैं थोड़ा बड़ा बना दूँ यहाँ। ये टू ट्रांसवर्सल, दो पैरेलल लाइन है, L and M. Parallel line को देखो, एक अगर मैं एरो से डिनोटेट करना हो तो सिंगल सिंगल एरो लगा देते हैं। मान लो ये ऐसे दे रखा होगा कोई फिगर, यानी कि इसकी पैरेलल है और दो लाइन ऐसे दे रखी हो, तो एरो जितने बने टू एरो बनने हैं, यहाँ भी टू एरो, तो ये इसके पैरेलल होगी। सिंगल एरो वाली आपस में पैरेलल और टू एरो वाली आपस में पैरेलल है। ये अगर फिगर देख के हम ऐसे समझ सकते हैं कितने एरो लग रहे हैं। सिंगल सिंगल वाली आपस में पैरेलल, डबल डबल वाली आपस में पैरेलल है। तो एल पैरेलल है एम के और ये ट्रांसवर्सल टी है, तो एट एंगल बने। इसको हमने एंगल वन दे दिया नाम, इसको एंगल टू, इसको एंगल थ्री, इसको एंगल फोर, ये एंगल फाइव, ये एंगल सिक्स, ये एंगल सेवन और ये एंगल एट। इससे पहले हमने लीनियर पेयर एंगल पढ़े, इससे पहले वाले एक्सरसाइज में सप्लीमेंट्री एंगल पढ़े, कॉम्प्लीमेंट्री पढ़े और क्या पढ़े थे, सप्लीमेंट्री हो गए, एडजेसेंट एंगल पढ़े और वर्टिकली अपोजिट एंगल। अब कुछ एंगल पैरेलल लाइन में पढ़ेंगे। तो ये एट एंगल्स बने, इनके कुछ नाम हैं, क्या उसको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है करस्पॉन्डिंग। फर्स्ट से मतलब ये नहीं पहला, कोई सा भी आप ले सकते हो। तो पहला मैं करस्पॉन्डेंस एंगल के बारे में बता रहा हूँ। अल्टरनेट इंटीरियर भी सुना होगा आप लोग ना, वो सब ही जाएँगे। तो करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होते हैं समझो। करस्पॉन्डिंग एंगल्स, देखो ये पैरेलल लाइन थी और ये पैरेलल लाइन, ये ट्रांसवर्सल, तो ट्रांसवर्सल के सेम साइड होना चाहिए, ट्रांसवर्सल के लेफ्ट हैंड साइड या राइट साइड, और पैरेलल लाइन से भी सेम साइड, या तो एबव हो या नीचे, मतलब इसके एबव ले लो तो यानी पैरेलल लाइन के भी एबव। ये एंगल, ये एंगल, ये इसका कहलाएगा करस्पॉन्डिंग। जैसे एंगल वन ऊपर वाली फिगर से और इसका मेजर था एंगल फाइव, जरा वही नेम दे रहा हूँ उसमें। तो एंगल वन और एंगल फाइव ये करस्पॉन्डिंग एंगल होंगे और ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। एंगल वन इक्वल टू होगा एंगल फाइव की। अगर एंगल सिक्सटी है वन तो फाइव भी सिक्सटी होगा।
ओके, अब यही नहीं, इतने ही नहीं है। अब इधर है, हमने बताया था सेम साइड से होना चाहिए ट्रांसवर्सल के, सेम साइड से नीचे के भी तो हो सकते हैं। ये एंगल क्या था, फोर, और ये एंगल क्या है, एट, तो ये भी करस्पॉन्डेंस एंगल है। तो angle four equal to angle eight, जितना फोर होगा उतना ही एंगल एट होगा। और भी है भाई, हमने बताया दो लाइन पैरेलल एक ट्रांसवर्सल लाइन के ऊपर, पैरेलल लाइन के पैरेलल लाइन के ऊपर और ट्रांसफर के सेम साइड, तो ये इसके इक्वल होगा, ये करस्पॉन्डेंस एंगल होगा, इसका करस्पॉन्डेंस, इसका हमने नाम दिया था एंगल टू और इसका दिया था एंगल सिक्स, तो यानी कि angle two equal to angle six. इस वाली फिगर से बात चल रही है, यहाँ मैंने अलग से बना दी, नाम नहीं लिखे। देखो ये तो था, ये एंगल टू था और ये angle six. Angle one angle five के इक्वल होगा, एंगल टू एंगल सिक्स के ऊपर होगा, और ये एंगल इसके ऊपर, अभी रह गया ये वाला, ये एंगल इसके ऊपर होगा, है ना, पैरेलल लाइन ट्रांसवर्सल लाइन के नीचे, लाइन के नीचे और ट्रांसवर्सल के लेफ्ट साइड में, ठीक है। तो कौन सा होगा, angle three is equal angle seven. तो ये सब करस्पॉन्डेंस एंगल होंगे, जितना ये नहीं चाह सब इक्वल होंगे। एंगल वन इसके इक्वल होगा, टू इसके इक्वल होगा, और ये जो भी एंगल है कौन सा था, एंगल फोर बराबर होगा एंगल एट के, और ये था एंगल थ्री, और एंगल थ्री की वैल्यू होगी एंगल सेवन की, ये मैंने लिख दिया। तो these are correspondence angle. Okay, next alternate interior angle. Alternate interior angle ये क्या होते हैं समझ लो। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, देखो एक फिगर बनाई थी हमने ये, इसमें आठ एंगल बने थे ऊपर, दो लाइन के अंदर होने थे चार, सॉरी एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, और चार एंगल लाइन के बाहर, जो अंदर होते हैं इंटीरियर। तो अल्टरनेट इंटीरियर यानी कि इन चार में से कुछ होंगे, ये चारों के चारों एंगल कैसे हैं, इंटीरियर एंगल हैं। अब अल्टरनेट इंटीरियर क्या होता है वो बताएँगे, और बाकी ये चारों ये लाइन के बाहर हैं तो ये कहलाते हैं, जैसे अल्टरनेट इंटीरियर होता है इसी तरह एक शब्द अभी बताएँगे अल्टरनेट एक्सटीरियर, तो ये बाहर के एंगल होते हैं एक्सटीरियर। अब अल्टरनेट क्या होता है, देखो आपकी क्लास होती है, है ना, साइंस की क्लास है, कोई एक टीचर पढ़ा रहा है, छोटी क्लास की बात चल रही है कि आज फिजिक्स पढ़ाएँगे, कल केमिस्ट्री, दूसरे दिन बायोलॉजी, अल्टरनेट में एक दिन छोड़कर एक, एक को छोड़कर एक, अल्टरनेट में, है ना। इसी तरह आप अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, इस एंगल का नाम हमने फोर दिया था पहले उसमें, अब हमें इसका अल्टरनेट इंटीरियर फाइंड करना है। तो इंटीरियर तो एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये, तो अल्टरनेट का मतलब एक छोड़कर, चाहे आप क्लॉकवाइज चलो चाहे एंटी क्लॉकवाइज, एक छोड़ दो। अगर क्लॉकवाइज चले तो इस एंगल को छोड़ दो, इसका अल्टरनेट क्या होगा ये, बात समझ में आ गया। और ये एंगल जो मैंने ऊपर लिखा था उसको नेम दिया था सिक्स, इस एंगल का नेम लिखा था थ्री और इस एंगल का नेम लिखा था five. Okay, one two three four five, six seven eight ऐसे लिखे थे। तो फोर का अल्टरनेट क्या हुआ? अगर हम क्लॉकवाइज चलेंगे तो एक एंगल छोड़ा इंटीरियर का तो ये आ गया, या एंटी क्लॉकवाइज छोड़ा तो एक छोड़ा थ्री के बाद सिक्स, तो फोर का अल्टरनेट होगा सिक्स। एंगल फोर और अल्टरनेट आपस में इक्वल होते हैं, तो फोर का अल्टरनेट एंगल है एंगल सिक्स और फोर एंगल होगा इक्वल के सिक्स के। हम पूछे थ्री का अल्टरनेट क्या हुआ, तो हम ऐसे चले एक छोड़ दो, फोर के बाद क्या है फाइव, या ऐसे चले एंटी क्लॉकवाइज सिक्स को छोड़ो तब भी फाइव आ गया, तो एंगल थ्री का अल्टरनेट एंगल होगा फाइव और ये आपस में इक्वल होंगे। या एंगल फाइव का अल्टरनेट होगा थ्री और एंगल सिक्स का अल्टरनेट होगा, कुछ लोग कहते हैं ये जो जेड बनाए वो भी सही है, लेकिन जेड नहीं होता हमेशा, जेड के समझाए कभी हम ऐसे भी तो हो सकता है, ये भी तो अल्टरनेट है, है ना, अगर ये पैरेलल इसके ये भी अल्टरनेट है, बात समझ में आ गया। तो दो लाइन पैरेलल हो एक ट्रांसवर्सल, तो इनके अपोजिट साइड्स के जो एंगल होते हैं इंटीरियर में वो कहलाते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, और ये आपस में इक्वल होते हैं। अगर कोई सवाल ये हो, दो लाइन दे रखी है एक ट्रांसवर्सल, ये एंगल इसके इक्वल हो, यानी कि अल्टरनेट एंगल ही रखे हैं और इक्वल हो, तो ये दोनों लाइन हमेशा पैरेलल होंगी। तो अल्टरनेट इंटीरियर क्लियर हो गया। अभी हम बता रहे थे जैसे इंटीरियर है उसी तरह होता है एक्सटीरियर, तो अब आपको एक्सटीरियर समझाते हैं। अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल्स वही है, दो लाइन पैरेलल एक ट्रांसवर्सल, ये लाइन इसके पैरेलल है, एक्सटीरियर ये होगा एंगल वन दिया था नाम, इसको हमने एंगल टू दिया था, थ्री फोर और one two three four five six इसे दिया था हमने एंगल सेवन और इसको दिया था एंगल एट। अब ये लाइन के बाहर वाली एक्सटीरियर, ये चार एंगल टोटल कितने एंगल बनते थे एट, जिसमें से फोर होते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल और फोर होते हैं एक्सटर्नल। जैसे अब तो समझ में आ गया, आप लिखिए अल्टरनेट एक्सटीरियर, वन का अल्टरनेट एक छोड़कर फोर छोड़ दो क्या होगा सेवन, जितना वन है उतना ही सेवन होगा। तो एंगल वन का exterior angle alternate exterior angle है सेवन और ये आपस में इक्वल होते हैं। बाहर के एंगल है एक छोड़, चाहे हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन चलें तो एंगल वन के बाद एट आ रहा है, इसे छोड़ना है, अल्टरनेट मतलब एक छोड़कर दूसरा, तो ये तो वन का अल्टरनेट हुआ सेवन और टू का अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल ये एट लिख रहा है। एंगल टू का अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल होगा एट, एंगल वन सेवन के इक्वल होगा, टू एट, ये चारों आपस में इक्वल नहीं होंगे। हाँ एक कंडीशन में इक्वल हो सकते हैं, कब, जब जो ट्रांसवर्सल है इस पर परपेंडिकुलर हो, तो सबके सारे के सारे सारे एंगल, चारों के चारों एंगल, आठों के आठों एंगल मिलके क्या होंगे नाइनटी नाइनटी नाइनटी। इस कंडीशन में चारों अल्टरनेट इंटीरियर एंगल भी नाइनटी होंगी, एक्सटीरियर सब एंगल नाइनटी होंगे, चाहे वो वर्टिकल अपोजिट्स हो कुछ भी हो, सब नाइनटी नाइनटी होंगे। कब, जब ट्रांसवर्सल क्या हो उस पर परपेंडिकुलर यानी कि नाइनटी डिग्री पर इंटरसेक्ट करती हो। तो अभी तक तीन चीज बताई हमने, तीन angle, correspondence angle, alternate interior angle और अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल। अब एक एंगल को इंटीरियर एंगल, अब उसके बारे में डिस्कस करते हैं।
तो को इंटीरियर एंगल, इंटीरियर से समझ में आ गया, दो लाइन ये पैरेलल थी, ये ट्रांसवर्सल, यानी कि इन चारों में से कोई इंटीरियर बन रहे होंगे। जैसे अल्टरनेट इंटीरियर थे, इस एंगल का नेम मैंने दिया था फोर, इसको दिया है थ्री, इसको दिया है फाइव, इसको दिया था सिक्स। को इंटीरियर एंगल क्या होता है? Angle of the same sides of the transversal. Interior angle तो हो, साथ ही साथ ट्रांसवर्सल के सेम साइड, ट्रांसवर्सल के इस साइड हो या इस साइड, यानी कि फोर और फाइव आपस में को इंटीरियर होंगे और थ्री और सिक्स, क्योंकि ये ट्रांसवर्सल से लेफ्ट साइड में, ये ट्रांसवर्सल के राइट साइड में। तो फोर तो समझ में आ गया, एंगल क्या होंगे? इंटीरियर एंगल कहलाएँगे। कौन से? Interior angle of the same sides of the transversal is called co interior angle. लिखने की जरूरत तो नहीं है ना, मैं बोल रहा हूं, अगर लिखना तो आप लिख लेना। क्या? सेम साइड्स के एंगल, किसके? ट्रांसवर्सल। ये ट्रांसवर्सल होती है टी थी, ये लाइन हमने एल मान ली थी, ये एम है ना। तो क्या लिखोगे? Angle belong same sides of the transversal is called alternate, sorry, co interior angle. ठीक बात समझ आया? इसको हम दूसरा शब्द और होता है वो लिख लो, उसे बोलते हैं कॉन्सिक्यूटिव। कॉन्सिक्यूटिव लगातार, कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल। तो अगर हम कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स बोलें या को इंटीरियर एंगल्स, हमेशा सेम है, दोनों का मतलब एक ही है। इसकी एक प्रॉपर्टी होती है, क्या? को इंटीरियर एंगल या कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल का सम हमेशा 180 होगा। कब? अगर ये दोनों लाइन पैरेलल हैं। तो कभी-कभी सवाल आएँगे अभी आगे कि प्रूव करने के लिए आता है कि ये लाइन इसके पैरेलल है, प्रूव करो। इसके कई तरीके होते हैं, या तो को इंटीरियर का सम 180 आ जाए तो वो पैरेलल होंगी, या एंगल थ्री बराबर एंगल फाइव आ जाए, यानी कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल आ जाए तो पैरेलल होंगी, या कॉरेस्पॉन्डेंस एंगल इक्वल आ जाए तो पैरेलल होंगी। हमने ये पढ़ा था, एक तो कॉरेस्पॉन्डेंस एंगल वो इक्वल आ जाए तो पैरेलल होंगी, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल आ जाए तो पैरेलल होंगी, इनका सम आ जाए तो पैर क्या कितना आ जाए 180 तो पैरेलल होंगी। और क्या बता एक्सटीरियर एंगल, अगर अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल भी इक्वल है तब भी पेयर ऑफ लाइन क्या होगा, पैरेलल। ये बात समझ में आ गया है ना, क्लियर हो गया, समझ में आ गई बात? ओके। अब देखो क्या होता है, आपके जब क्वेश्चन आएँगे तो उसके पहले आपको क्लियर होना चाहिए। ये है, अगर हमें इन आठों एंगल में से अगर सिर्फ एक भी एंगल पता हो, मान लो ये मान लो 110, तो हम सारे के सारे एंगल फाइंड कर सकते हैं। कैसे? देखो ये दो लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, इससे पहले हम पढ़ चुके हैं वर्टिकली पोजिशन एंगल, ये 110 है तो ये भी 110 है। ये लाइन क्या है, ये पैरेलल दे रखी है, तब की बात चल रही है, पैरेलल नहीं दे रखी है तो नहीं कर सकते। ओके, उस कंडीशन में हम कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर पैरेलल नहीं दे रखी है तो बताएँगे, आड़ी तिरछी तो गलत है ना, पैरेलल पे बात चल रही फिलहाल। तो ये 110 तो 110 हो गया। अब देखो ये 110 है लाइन से ऊपर, तो लाइन के ऊपर ये भी 110 होगा। क्यों, क्यों होगा बताओ?
कॉरेस्पॉन्डेंस एंगल भाई ये इसका कॉरेस्पॉन्डेंस है, और ये 110 है तो ये 110 होगा। ये वर्टिकली अपोजिट एंगल या इसका ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गया, या ये कॉरेस्पॉन्डेंस पेंडिंग तो ये, ये दोनों कॉरेस्पॉन्डेंस है ऐसे। तो एक से चार निकाल चुके, अब बाकी फोर कैसे निकलेंगे? ये कैसे है? लीनियर पेयर, ये 110, तो इन दोनों का सम कितना होगा? 180। और 180 में से 110 सब्ट्रैक्ट करोगे, अरे 180 में से जब 110 सब्ट्रैक्ट करोगे तो 70 आएगा। जब ये 70 तो इसके सामने का अपोजिट एंगल वर्टिकल अपोजिट ये 70, जब ये 70 लाइन के ऊपर, लाइन के ऊपर ये भी 70, क्यों? क्योंकि ये कैसे हैं? कॉरेस्पॉन्डेंस एंगल। जब ये 70 तो ये भी 70। तो क्या दिखाई दे रहा है? दो ही तरीके के एंगल है, मेजर ऑफ एंगल दो ही हैं। इन आठों में जब भी निकालोगे दो ही एंगल निकल के आएँगे, मतलब फोर तो 70 के हैं और फोर 110, यानी कि फोर एंगल की वैल्यू सेम होती है और फोर एंगल की वैल्यू सेम होती है इन आठ में से। ठीक है, बात समझ में आ गई आपके? ओके। तो पैरेलल लाइन क्या थी? ऐसी दो पैरेलल लाइन जो कभी भी इंटरसेक्ट ना करे, या दूसरे शब्दों में जिनके बीच की डिस्टेंस हर पॉइंट पर हमेशा कांस्टेंट हो, वो पैरेलल कहलाती हैं। और दो सी मतलब में तीन चार पांच आपस में पैरेलल हो सकती हैं। जब पैरेलल लाइन को कोई तीसरी लाइन इंटरसेक्ट करती है उसे बोलते हैं ट्रांसवर्सल। तो एट एंगल बनते हैं, जिसमें चार इंटीरियर एंगल यानी कि लाइन के अंदर जैसे वन टू थ्री फोर, और चार लाइन के बाहर ऊपर या नीचे है ना, लाइन के बाहर, तो वो कहलाते हैं एक्सटीरियर। उसमें आया था करस्पॉन्डेंस एंगल, डिस्कस कर चुके हैं हम, अल्टरनेट इंटीरियर, अल्टरनेट एक्सटीरियर और को इंटीरियर एंगल या कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल, ये इंपॉर्टेंट है। इन दोनों एंगल का सम 180 होता है। ओके, अब थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे, सुई हम एक्सरसाइज के कुछ सवाल करेंगे। ये मान लो एक फिगर दे रखी होगी क्वेश्चन में जिस टाइप कहेंगे, हमें प्रूव करना होगा कि ये लाइन इसके पैरेलल है, कि लाइन ए पैरेलल है लाइन बी के। तो क्या क्या प्रूव कर सकते हैं? अगर हम किसी तरह ये प्रूव कर दें ये एंगल इसके इक्वल है, बस इतना ही कर दें, तो ये लाइन क्या होगी? पैरेलल, क्योंकि ये कैसे कहलाएँगे, कौन से एंगल कहलाएँगे? Corresponding angle. क्लियर? दूसरा तरीका, अगर हम ये प्रूव कर दें ये एंगल इक्वल है इसके, तब भी इतनी सी प्रूफ हो जाएगा line A will be parallel to line B. क्यों? क्योंकि ये एंगल इसके इक्वल, और ये कैसे कहलाते हैं? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ये उसी कंडीशन में इक्वल होते हैं जब ये लाइन पैरेलल हो, अदरवाइज नहीं होंगे। तो इतनी से हो जाएगा ये प्रूफ। और क्या कर सकते हैं हम कि अभी बताया को इंटीरियर एंगल, इस याला एंगल कौन सा, ये दोबारा थोड़ा नीचे याला एंगल और ये, ये क्या कहलाते हैं? कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर या को इंटीरियर लिखा था ना, कॉन्सिक्यूटिव लगातार बताया को इंटीरियर। अगर हम इन दोनों एंगल की वैल्यू अगर बाई चांस रखी हो, इन दोनों को या निकाल सकते हो, इन दोनों को ऐड कर दें, और ऐड करने के बाद अगर सम आ जाए 180 तो ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल होगी। और एक और तरीका, अगर हम किसी तरह से प्रूव कर दें ये एंगल इस एंगल के इक्वल है, यानी कि अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल, तब भी ये दोनों लाइन सेगमेंट या लाइन आपस में पैरेलल होंगी। ओके, तो इतने तरीके हैं, या तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल प्रूव कर दो, अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल प्रूव कर दो, या करस्पॉन्डेंस एंगल कर दो, या सम ऑफ को इंटीरियर एंगल निकाल दो। वो अगर 180 आया है तो ये दोनों लाइन आपस में क्या होंगी, पैरेलल। ओके, तो मुझे उम्मीद है इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर कुछ भी प्रॉब्लम लगती है आप एक बार आप वीडियो रिमाइंड करके दोबारा सुने, ध्यान से सुनिए, है ना, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो ये आगे नाइन्थ में भी है। आपके इस एक्सरसाइज के मैं एग्जाम्पल भी कराऊँगा, पहले एक्सरसाइज उसके बाद एग्जाम्पल। एग्जाम्पल अच्छे हैं, कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं जो आपके नाइन्थ क्लास के बुक में भी है, वो एनसीईआरटी की में। ओके, तो चलिए अब टाइम ना वेस्ट करते हुए एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। Exercise 14। Now exercise 14 and the first question. This figure is given. क्या गिवन है? L is parallel to M. Parallel line पूरी मैंने बता दी, लेकिन ये बताना भूल गया। पैरेलल का सिंबल ये होता है ना, 6 में भी पढ़ा है कि L parallel to M, तो पैरेलल ये ऐसे दो कर दें, 11 सा बना दें तो ये कहलाता है पैरेलल को, L parallel to M, इसका मतलब ये होता है ना। तो लाइन दे रखी है, ये लाइन इसके पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल टी दे रखी है। Okay, if angle 5 is 70 degree, ये 5 एंगल दे रखा है मैं 70 डिग्री के, तो find the measure of each angle 1 3 4 8, 1 3 4 8, बस इन चार का निकाला। अभी हम समझाते एक एंगल हो तो हम सब एंगल निकाल सकते हैं। तो देखो एंगल 1 निकालें पहले, एंगल 1 इक्वल टू एंगल 5 क्यों होगा, 1 इक्वल टू 5 क्यों होगा, क्यों? ये कैसा एंगल है, करस्पॉन्डिंग, इसमें हमें लिखना चाहिए जो एंगल है वो कायदे से हमें ब्रैकेट में लिखना चाहिए। तो क्यों है ये कॉज लिखते हैं, because these are corresponding angle. और करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होते हैं आपस में, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, एंगल्स को हम एंगल बना के ऐसे लिख देते हैं शॉर्ट में। तो एंगल 5 की वैल्यू दे रखी है 70, तो एंगल 1 की वैल्यू कितनी हो गई 70। तो पहला तो ये निकला है एंगल 1। फिर पूछा है एंगल 3। अब देखो एंगल 3 किसको होगा, एंगल 1 के, ये कैसे एंगल है, वर्टिकली अपोजिट एंगल, और एंगल 1 निकाल चुके हैं कि नहीं है, या एंगल 3 को हम ये भी लिख सकते हैं angle 3 equal to angle 5 alternate interior angle. अब यहाँ दो तरीके हैं, या तो एंगल 3 को आप एंगल 1 के इक्वल रख दो, अगर एंगल 3 को एंगल 1 के इक्वल लिखोगे तो कॉस क्या लिखोगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल, या angle 3 equal to angle 5 रखोगे तो ये कहलाता, क्योंकि ये लाइन पैरेलल है तब तो ये कहलाते हैं अल्टरनेट इंटीरियर। तो 3 इक्वल टू 1 वर्टिकल अपोजिट्स, मैं 3 इक्वल टू 5 लिख रहा हूं, जिससे कि आपको अभी जो सीखा है वो याद हो जाए। अल्टरनेट इंटीरियर क्या होता है, करस्पॉन्डेंस कर आप कुछ भी कर सकते हो। तो मैंने लिख दिया angle 3 equal to angle 5, क्यों ये कॉज यहां लिख दिया, these are alternate इंटीरियर एंगल्स। तो एंगल थ्री की वैल्यू फाइंड हो गई क्योंकि फाइव हमें गिवन है और फाइव किसके गिवन है? सेवेंटी, तो ये भी सेवेंटी आ गया। तो दो एंगल हमने फाइंड कर लिए, वन एंड थ्री। अब हमें करना है फोर एंड एट। अब फोर एंगल क्या होगा? एंगल फोर है, देखो या तो one plus four equal to one eighty लिख दें क्योंकि ये कैसे हैं? लीनियर पेयर, या four plus five equal to one eighty, ये कौन से हैं? सम ऑफ को इंटीरियर एंगल या कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल भी समझाया था, है ना। तो one equal one plus four equal to लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? लीनियर पेयर, और फोर प्लस फाइव लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? Cause co interior angle, sum of co interior. तो मैं फोर प्लस फाइव लिख रहा हूं क्योंकि आज ही सीखा है, जिससे कि आपको याद तो भी रहेगा। तो मैंने लिखा कि angle four plus angle five is equal to one hundred eighty degree. क्यों? बिकॉज अभी हमने डिस्कस करा था ये कैसे हैं, कॉन्सिक्यूटिव इंटीरियर एंगल, या इसे क्या बोलते हैं, सम ऑफ, शॉर्ट में लिखने के लिए को इंटीरियर ज्यादा सही रहता है, सही ज्यादा गलत कुछ नहीं होता, सही तो सही होता है ना। सम ऑफ को इंटीरियर एंगल्स। फाइव की वैल्यू दे रखी थी, एंगल फाइव हमें गिवन था सेवेंटी डिग्री इज इक्वल वन एट्टी, तो फोर निकलाया, four is equal one eighty minus seventy, तो एंगल फोर इज one hundred ten degree. Angle eight और रह गया है, तो एट में ही लिख देता हूं, थोड़ी छोटी सी स्पेस में, पेपर खत्म हो गया है, यहीं लिख देता हूं। क्यों बताता हूं, क्योंकि सिंपल है। एंगल एट इक्वल टू होगा एंगल फोर, ये रहा फोर और एट है ना, ये कैसे एंगल कहलाएंगे बताओ, क्या कहलाएंगे? बिल्कुल सही बोल रहे हो, करस्पॉन्डेंस एंगल, क्योंकि ट्रांसवर्सल का सेम साइड, लाइन के नीचे और लाइन के नीचे। तो एंगल फोर इक्वल टू होगा दिस एंगल, और ये दोनों कैसे करस्पॉन्डेंस, या five plus eight equal to one eighty linear pair, ये भी ले सकते हो। तो मैं फोर इक्वल टू एट लिख देता हूं। तो एंगल एट फाइंड करना, sorry angle eight equal to four, तो एंगल एट की वैल्यू आ गई वन हंड्रेड टेन। कॉस क्या लिखोगे? करस्पॉन्डिंग, स्पेस का मैं आपने सुन तो लिया, लिख लोगे करस्पॉन्डिंग एंगल्स। ओके, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ एक ही एक्सरसाइजेस में। Now we will solve question number two. Now question number two, and the question this figure is given L parallel to M, ये हमें गिवन है line segment L is parallel to M, line जो है एल एम पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, तो one two three four five six seven eight, eight angle बने हुए। मेन जो गिवन है ये angle one is to two is equal five is to seven, ratio दे रखा है in the ratio five is to seven. तो find the each measure of each of the angle one two three eight, one find करना है, टू फाइंड करना है, थ्री फाइंड करना है और एट, ये चार एंगल फाइंड करने हैं। सेम उसी तरह का है, उसमें एक एंगल दे रखा था, यहां हम इसकी हेल्प से एंगल फाइंड करेंगे। तो वन और टू कैसे हैं, लीनियर पेयर स्ट्रेट लाइन में है। हमें पता है एंगल वन और टू का सम कितना होता है, लीनियर पेयर एंगल का सम हमेशा क्या होता है वन हंड्रेड एट्टी डिग्री, है ना, होता है ना, होता है वन हंड्रेड एट्टी। तो ये एंगल वन और टू का सम वन एट्टी, रेशियो में दे रखा है फाइव टू सेवन।
तो इसको फाइंड करने के दो तरीके, या तो 180 को फाइव टू सेवन रेशियो में डिवाइड कर दो, या फिर जब कभी भी रेशियो में है तो मान लेते हैं कि ले, let angle one equal to five ratio है तो फाइव एक्स एक कांस्टेंट लगा दिया, फाइव एक्स डिग्री है and angle two is seven S degree. अब एंगल वन प्लस टू क्या होगा, angle one plus angle two की वैल्यू होगी 180 डिग्री, क्योंकि ये क्या है, sum of linear pairs, linear pair angles, linear pair angle का सम हमेशा 180 होता है, ये आप अच्छे से जानते हैं। तो वन की वैल्यू क्या है, फाइव एक्स पुट कर दो, टू की क्या है, seven x is one hundred eighty, ठीक। Five x plus seven x कितना हो गया, ट्वेल्व एक्स इज वन एट्टी, तो एक्स की वैल्यू आ गई one eighty upon twelve, twelve one जा ट्वेल्व, सिक्स बचा सिक्सटी, तो ट्वेल्व फाइव जा, तो एक्स आ गया फिफ्टीन। लिख रहा मैं एक्स से मतलब थोड़ी ना है, हमें तो एंगल वन टू, तो एंगल वन की वैल्यू तो यही निकलाई, एक्स वैल्यू पुट कर दो फाइव एक्स, तो angle one is equal to five into x, x की वैल्यू कितनी फिफ्टीन, तो वन यहां निकलाया। एंगल वन जो पूछा था ये आ गया सेवेंटी फाइव, एंगल टू भी निकलाया, टू सेवन एक्स, एक्स की वैल्यू पुट कर दें और एक्स क्या निकल के आया था फिफ्टीन, तो angle two is seven into fifteen, तो एंगल टू भी आ गया वन हंड्रेड फाइव डिग्री। तो दो एंगल तो निकलाए। अब हमें फाइंड करना है एंगल थ्री, तो एंगल थ्री किसके इक्वल होगा, जो एंगल वन के है, क्योंकि ये वर्टिकल अपोजिट है, या two plus three is equal one eighty. तो इतना कैलकुलेशन क्यों करेंगे, हम वन निकाल चुके, थ्री इक्वल टू वन लिख दो, वर्टिकल अपोजिट एंगल है ना, तो लिख दो एंगल थ्री की वैल्यू होगी एंगल वन की, क्यों होगी ये हमने ब्रैकेट में लिख दिया, because these are vertically opposites को शॉर्ट में ओ डबल पी लिख सकते हो, अपोजिट्स एंगल्स। तो एंगल थ्री की वैल्यू भी आ गई वन, और वन किसके इक्वल था, जरा ऊपर ही दिख रहा है, one equal to seventy five. तो एंगल थ्री या measure of angle three is seventy five. तो वन टू थ्री फाइंड हो गए, लास्ट एट, तो एंगल एट किसके इक्वल होगा, ये रहा एंगल एट किसके होगा, एंगल वन के होगा कि टू के, टू के, क्यों, अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल है, ये रहा टू है, एक्सटीरियर को छोड़ दो आगे इसके, या फोर के इक्वल लिख सकते हो, लेकिन फोर एंगल हमने निकाला नहीं, हमने कौन कौन से निकालना है, वन टू थ्री है ना, तो एट कैसे निकलेगा, एंगल एट होगा एंगल टू के इक्वल, क्योंकि ये एक्सटीरियर है, कौन सा अल्टरनेट एक्सटीरियर। तो लिख दो angle eight is equal angle two. क्यों? Because these are alternate exterior angles. तो एंगल 8 की वैल्यू वही होगी जो एंगल 2 की है, और एंगल 2 की वैल्यू क्या है? 105 डिग्री। अब जरा एक बार और देख लो, हो सकता है किसी ने कर रखा हो ये किसी और मेथड से। एंगल 8 एक तरीका और था करने का कि हमने एंगल 3 निकाल लिया था, तो एंगल 3 के इक्वली क्या होगा? एंगल 5। जो एंगल 3 है वो एंगल 5 होगा अल्टरनेट इंटीरियर। एंगल 3 कितना था? 75, ये रहा एंगल 3 75। तो हो सकता है किसी ने कर रखा हो कि 5 equal to angle 3 alternate interior, बिल्कुल सही है, तो ये हो गया 75। फिर 5 प्लस 8 को लीनियर पेयर की प्रॉपर्टी लगा दी, इक्वल 180, उससे निकाल लोगे, कैसे भी निकालो आंसर सेम आएगा। तो ये रहा आपका सॉल्यूशन। क्वेश्चन आंसर एंगल 1 का 75, एंगल 2 105, एंगल 3 75 और एंगल 8 105, 75, 105, 75, 105। ओके, आज के वीडियो में ये दो क्वेश्चन है, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा। अभी और क्वेश्चन करते हैं और मुझे उम्मीद है ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो जो इंट्रो बताया मैंने, है ना, इससे पहले टाइप्स ऑफ एंगल की करस्पॉन्डेंस एंगल और को इंटीरियर एंगल या अल्टरनेट इंटीरियर या अल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल, तो उससे आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, अच्छे से समझ लेना, तब जाके ये सवाल होंगे, है ना। और इससे पहले जो एक्सरसाइज हो चुकी है वो भी कि vertical opposite angle, adjacent angle, linear pair angle का सम क्या होता है, ये भी आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए। बहुत ईजी एक्सरसाइज है, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है, है ना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर पुश कर लें, जिससे कि इसके आगे के जब भी क्वेश्चन मैं अपलोड करूं वो आपके मिस नहीं हो, आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें क्योंकि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.